Hello friends, how are you all. आज हम बनाएँगे फलाहारी मालपुए और आलू के पराठे। आप इन्हें किसी भी व्रत में खा सकते हो, महाशिवरात्रि के व्रत में भी बना के खा सकते हो। तो हम सबसे पहले आलू के पराठे बना लेते हैं फलाहारी। तो चलिए आलू के पराठे बनाने के लिए हम हम एक कटोरी आटा ले लेंगे। मैंने यहाँ singhada का आटा लिया है, आप राजगिरे का ले सकते हो, kuttu ka atta ले सकते हो, जो भी आप खाते हो वो आप ले लीजिए। इसमें सेंधा नमक डाल दीजिए और आलू डाल देंगे इसी में। उबले हुए आलू लिए मैंने दो छोटे और इनको मैश करके इसमें डाल दूँगी। एक हरी मिर्ची बारीक काट कर ली है मैंने, थोड़ा हरा धनिया लिया है मैंने यहाँ। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू को अच्छे से मसलते हुए आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम अभी पानी नहीं लगाएँगे, पहले एक बार अच्छे से इसको आलू को मैश कर लेंगे आटे में दबाते हुए। अब हम यहाँ थोड़ा सा पानी लेते हुए और इसको नरम सा आटा उसका लगा लेंगे। ये देखिए बिल्कुल थोड़ा सा पानी लगा है इसमें। अब हम इसमें थोड़ा सा घी लगा के और आटे को थोड़ा अच्छे से सेट कर लेंगे। आटा हमारा सेट हो चुका है। ये देखिए बहुत अच्छा सा सॉफ्ट सा आटा तैयार हो गया है। अब हम इसकी छोटी सी लोई तोड़ लेंगे और इसको गोल करके और हाथों में थोड़ा घी लगा लेंगे पहले। आप इसे पन्नी से भी बेल सकते हो, पन्नी के चिकनाई लगा के, और हाथों से भी बड़ी आसानी से ये बेल जाएगा। हमने हाथों के थोड़ा घी लगा लिया है और इसको ये देखिए बिल्कुल पतला सा हमने बेल लिया है पराठा। अब हम तवे पे घी लगा के और पराठे को सेक लेंगे।
थोड़ी देर बाद हम इस पर घी लगा के इसको पलट देंगे तो दूसरी साइड से सेक लेंगे। आप इन्हें अपने मनपसंद किसी भी तेल में सेक सकते हो या मेरी तरह देसी घी में सेक सकते हो। आप जो भी फलाहारी तेल इस्तेमाल करते हो व्रत में, उसे आप पराठे बनाने में यूज़ कर सकते हो। नारियल का तेल, मूंगफली का तेल और तिल्ली का तेल व्रत में खा सकते हैं। आप अपने हिसाब से ले सकते हो। हम दूसरा बना लेंगे इसी तरह से। आप अपने हिसाब से बेल सकते हो, छोटे या बड़े। हम इसे भी सेक लेंगे घी लगा के। इन पराठों को आप दही के साथ खा सकते हो, बहुत टेस्टी लगते हैं। और आप अपने हिसाब से इनमें काले मिर्च डाल सकते हो तीखा करने के लिए इनको। और आप कोई falahari sabji बना के आलू की उसके साथ इनको खा सकते हो। और ये पराठे दही के साथ बहुत टेस्टी लगते हैं। ये हमारे falahari parathe तैयार हैं। आलू के पराठे फलाहारी आटे के। अब हम बनाएंगे malpua. Malpua बनाने के लिए हम एक बाउल में एक चम्मच चीनी ले लेंगे, एक बड़ी चम्मच। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे, गर्म पानी, और इसको चीनी को पिघाल लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीनी हमारी पिघल चुकी है। अब हम इसमें singhada का आटा डाल देंगे थोड़ा-थोड़ा करके। मैंने यहाँ singhada का आटा लिया है, आप कोई सा भी ले सकते हो, जो भी आटा आप व्रत में खाते हो, यूज़ करते हो। हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए आटा हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। आप गुड़ में भी बना सकते हो। अब हम तवे पे घी लगा के और उस पर बैटर फैला देंगे। मैंने इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया है। इलायची से अच्छी खुशबू आती है। इस तरह से आप हल्के हाथ से इसको फैला दीजिए और थोड़ा घी लगा के और इसको आसानी से पलट दीजिए आराम से। अब दूसरी साइड में हम घी लगा देंगे।
ये देखिए, हमारा malpua जो है वो दोनों तरफ से सिक चुका है। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। अब हम दूसरा बना लेते हैं। आप इन मालपुओं को कोई से भी व्रत में बना के खा सकते हो, नवरात्रि में खा सकते हो, शिवरात्रि के व्रत में खा सकते हो, एकादशी के व्रत में खा सकते हो। आप और भी कोई व्रत रखते हो तो आप उनमें इसको बना के खा सकते हो। ये हमारे मालपुए रेडी हैं। आप सभी को महाशिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं।